आदाब नाजरीन, इस्तकबाल है आप सभी का मुल्क की बात में। मैं हूं आपके साथ पिंकी सहगल। खबरें शुरू करने से पहले एक नज़र सुर्खियों पर। ईरान से भी पहले इज़राइल पर जल्द बहुत बड़ा हमला कर सकता है हिज़्बुल्लाह, इज़राइल की हालत खराब। लोकसभा में पेश हुए वक्फ बोर्ड से जुड़े दो बिल, ओवैसी बोले मरकजी हुकूमत मुसलमानों की दुश्मन। सूर्य मंदिर में नागपंचमी पर पूजा करने की उठी मांग, एएसआई रिपोर्ट ने सूर्य मंदिर को बताया बीजा मंडल मस्जिद। महाराष्ट्र के कॉलेज में हिजाब नकाब पर बैन, सीजेआई चंद्रचूड़ ने लिया मामले का नोटिस। मध्य प्रदेश में मोहन हुकूमत का चला बुलडोजर, बुरहानपुर में मदरसे की बिल्डिंग जमींदोज। बांग्लादेश में नई हुकूमत की हलफ बर्दारी तकरीब, बीएसएफ ने 500 बांग्लादेशियों की घुसपैठी की कोशिश की नाकाम। बांग्लादेश के बाद ब्रिटेन में भी हालात बेकाबू, जारी तशद्दुद के बीच नस्ल परस्ती के खिलाफ एहतजाज। हरियाणा के सीएम नायब सिंह सैनी का बड़ा ऐलान, कहा विनेश फोगाट को मिलेगी सिल्वर जीतने की इनामी रकम। हिज़्बुल्लाह जल्द इज़राइल पर ईरान से भी पहले एक बड़ा हमला कर सकता है। एक रिपोर्ट के खुलासे में ये बताया गया है कि लेबनानी ग्रुप हिज़्बुल्लाह जल्द इज़राइल पर एक बहुत बड़ा हमला करने की तैयारी कर रहा है, जिसके बाद इज़राइल की हालत बुरी तरह खराब हो गई है। वहीं दूसरी जानिब Hamas ने इज़राइल के मोस्ट वांटेड Yahya Sinwar को पॉलिटिकल ब्यूरो का चीफ बनाने का ऐलान करते हुए इज़राइल को तगड़ा झटका दे डाला है।
तकरीबन आठ दिनों से मिडिल ईस्ट एक बड़ी जंग को लेकर हाई अलर्ट पर है। ईरान के रद्द अमल का इंतजार इज़राइल समेत पूरी दुनिया को है, क्योंकि ईरान वाज़ेह कर चुका है कि इज़राइल से उसका इंतकाम अटल है, जो हर हाल में लिया जाएगा। फिलहाल ये अभी किसी को नहीं मालूम कि ईरान इज़राइल पर कब और किस तरह हमला करेगा, लेकिन ऐसा लगता है कि ईरान से पहले लेबनानी ग्रुप हिज़्बुल्लाह इज़राइल पर जल्द एक बड़ा हमला करेगा। news वेबसाइट CNN की एक रिपोर्ट में यह खुलासा हुआ है कि इज़राइल के खिलाफ ईरान जो कुछ करना चाहता है उससे अलग हटकर हिज़्बुल्लाह इज़राइल पर जल्द कार्रवाई करना चाहता है। खुफिया ज़राओं ने बताया कि लेबनानी ग्रुप अपने मंसूबे में ईरान के मुकाबले में तेज़ी से आगे बढ़ रहा है और आने वाले दिनों में इज़राइल पर बड़ा हमला करना चाहता है। इस बीच ईरान अभी भी इस हमले की प्लानिंग पर काम कर रहा है। ईरान ने इज़राइल पर बड़े हमले से पहले कुछ तैयारियां की थी, लेकिन उसकी तैयारियां अभी पूरी नहीं हुई हैं जिसकी अमेरिका को उम्मीद थी। CNN को एक दूसरे ज़राए ने बताया कि ईरान के बरअक्स हिज़्बुल्लाह मुमकिन तौर पर बिना किसी वार्निंग सिग्नल के हमला शुरू कर सकता है, क्योंकि लेबनान की सरहद इज़राइल से लगती है। पिछले हफ्ते हिज़्बुल्लाह के टॉप कमांडर फुआद शुक्र के कत्ल के जवाब में हिज़्बुल्लाह की जानिब से बड़े हमले होने की उम्मीद है। वहीं दूसरी जानिब Hamas की तरफ से भी इज़राइल को एक तगड़ा झटका लगा है। फिलिस्तीनी रेसिस्टेंस ने gaza में अपने लीडर Yahya Sinwar को Hamas का पॉलिटिकल लीडर मुकर्रर किया है। news वेबसाइट अल जजीरा के मुताबिक पिछले हफ्ते तेहरान में Hamas के साबिक चीफ इस्माइल हानिये के कत्ल के बाद से ये बहस गर्म हो गई थी कि Hamas का अगला लीडर कौन बनेगा। Yahya Sinwar का Hamas का पॉलिटिकल चीफ बनना इज़राइल के लिए टेंशन की बात है, क्योंकि Yahya Sinwar इज़राइल की मोस्ट वांटेड लिस्ट में आते हैं, बल्कि सिनवार को इज़राइल पर सात अक्टूबर के हमले के मास्टरमाइंड के तौर पर भी जाना जाता है। अब देखना यह है कि सिनवार की क़यादत में Hamas और इज़राइल की कशीदगी का आलम क्या होगा।
लोकसभा में वक्फ बोर्ड तरमीमी बिल को पेश कर दिया गया है। इस बिल को माइनॉरिटी अफेयर्स के वजीर किरेन रिजिजू ने पेश किया है।
इस बिल को पेश करने के साथ ही लोकसभा में ओपोजिशन पार्टियों ने हंगामा शुरू कर दिया है।
आपको बताते चलें कि वक्फ बोर्ड एक्ट तरमीमी बिल 2024 के जरिए चवालीसवां बिल पेश किया गया। लोकसभा में इस बिल को पेश करने से पहले मरकजी हुकूमत ने कहा था कि इस बिल को पेश करने का मकसद इसको यकीनी बनाना है कि वक्फ इमलाक के कामकाज का नज़्म नस्क किया जाए। मरकज़ की तरफ से बिल पेश किए जाने के बाद से ही अपोजिशन जमातों ने इसे ख़ास बिरादरी के खिलाफ करार देना शुरू कर दिया है। आपको बताते चलें कि इस बिल की Congress, Samajwadi party, N C P, A I M I M, T M C, C P I, I U M L, D M K और आर एस पी ने मुखालफत की है। लेकिन इसको तकसीम करने के लिए ये बिल इस बात का सबूत है कि मरकजी हुकूमत मुसलमानों की दुश्मन है। A I M I M M P Asaduddin Owaisi ने कहा कि इस बिल को लाकर मरकजी सरकार मुल्क को जोड़ने का नहीं बल्कि बांटने का काम कर रही है। ये बिल इस बात का सबूत है कि मरकजी सरकार मुसलमानों की दुश्मन है। वहीं congress के रुकन पार्लियामेंट के सी वेणुगोपाल ने कहा कि ये बिल लाकर मरकजी हुकूमत मजहब और अकीदे पर हमला कर रही है। एनसीपी लीडर सुप्रिया सुले ने भी इसे वापस लेने की बात कही है। उन्होंने कहा कि इस बिल को पेश करने से पहले अपोजिशन जमातों से बात भी नहीं की गई है, हमें पढ़ने तक नहीं दिया गया कि इस बिल में क्या है। अपोजिशन जमातों को बिल की कॉपी न देने के सवाल पर इससे कबल मरकजी वजीर किरण रिजिजू ने कहा था कि ऐसा कहना मुकम्मल तौर पर गलत है और ये बेबुनियाद इल्ज़ाम है।
आज पार्लियामेंट में मानसून इजलास का चौदहवां दिन था, जहां ऐवान में वक्फ बोर्ड तरमीमी बिल पेश किए गए। इसको लेकर सियासी हलचल तेज हो गई है। इस बिल पर अपनी राय रखते हुए congress के पार्लिमानी मेंबर इमरान मसूद ने कहा कि इस बिल में पेश किए गए 40 पॉइंट्स में से एक भी पॉइंट माइनॉरिटीज के फायदे के लिए नहीं है। इस पर उन्होंने और क्या कुछ कहा वो जानेंगे, लेकिन साथ ही muslim मजहबी रहनुमा मौलाना साजिद रशीदी ने भी इस बिल पर अपनी राय रखी और क्या कुछ कहा उन्होंने आपको सुनवाते हैं।
बिल्कुल माइनॉरिटी के ऊपर एक सीधा सीधा हमला है। जैसे पहले तलाक को लेकर जिद करी थी, क्या लाभ मिल गया देश में? तीन तलाक का बवंडर करा, कौन सी muslim महिलाओं को उसमें लाभ मिल गया, कहाँ से लाभ दिला दिया वो बता दें। सेम यही वाला हाल ही है। ये केवल मैंने आपसे कहा कि ये भ्रम इधर उधर ले जाने का है। असल जो बात है वो सच्चाई यही है कि उस संपत्ति पर सरकार कैसे कब्जा करे। ये बात समझिए कि ये जो संपत्ति है, ये संपत्ति सरकार ने नहीं दी है, ये निजी लोगों ने दी है, अपनी प्रॉपर्टी गिफ्ट करी है और वो ये गिफ्ट करी है कि चैरिटी के लिए इसको यूज हो और उसको यूज करने के लिए केयर, केयर टेकर के रूप में वक्फ बोर्ड काम कर रहा है। तो हमारी संपत्ति हम अच्छे भाव से कर रहे हैं और उसके ऊपर हम पर ही शक करा जाए तो फिर कैसा हो।
2002 में अंबानी ने इंटीलिया जो उसका बिल्डिंग है वो जगह 4532 स्क्वायर फीट दिल्ली वक्फ बोर्ड से नाजायज़ तरीके से ले ली, जिसके सारे सबूत ये पेपर्स की कटिंग जो 2015 में पब्लिश हुए।
दिल्ली मुंबई हाई कोर्ट में इस पर केस हुआ, सुनवाई चल रही है और नज़दीक है कि उनके ख़िलाफ़, अंबानी के ख़िलाफ़ ये बिल, अंबानी के ख़िलाफ़ हाई कोर्ट की तरफ से कोई फैसला आ जाए। इसलिए हड़बड़ी में ये बिल लेकर आए ताकि अंबानी को रिलीफ मिल जाए। ये मुसलमानों को छेड़ रहे हैं और बार बार पिछले दस सालों में सिर्फ और सिर्फ मुसलमानों के लिए बिल लाए हैं। हिंदू जो इनको भर भर के वोट दे रहा है, उनके लिए एक भी बिल नहीं आया।
मध्य प्रदेश की विदिशा का सूर्य मंदिर, जिसमें साल भर में सिर्फ नाग पंचमी के मौके पर ही पूजा होती है, इसे लेकर अब नया मोड़ आ गया है। असल में हिंदू तंजीम ने यहां पूजा की इजाजत मांगी है, जिसके बाद मध्य प्रदेश के सूर्य मंदिर को लेकर एएसआई की रिपोर्ट में बड़ा खुलासा हुआ है। एएसआई ने इसे सूर्य मंदिर नहीं, बिजा मंडल मस्जिद बताया है।
बुध को शहर की मुख्तलिफ हिंदू तंजीमें कलेक्ट्रेट पहुंची और ज़िला इंतज़ामिया को एक मेमोरेंडम सौंपा, जिसमें विजय मंदिर यानी सूरज मंदिर में पूजा करने का मुतालबा किया गया। हिंदू तंजीमों ने इस बात के खिलाफ एहतजाज किया है कि आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ india ने उसे मुसलमानों की मिल्कियत करार दिया है, उसे कम्युनिटी का मजहबी मकाम करार दिया गया है। कलेक्टर को दिए गए मेमोरेंडम के साथ ही गैर muslim तंजीमों ने मंदिर की तारीख से मुतालिक तमाम दस्तावेज़ात भी जमा कराए हैं। इसके साथ ही उन्होंने रिपोर्ट की मुखालफत की है। आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ india की रिपोर्ट की मुखालफत करते हुए हिंदू तंजीमों ने नाग पंचमी के मौके पर यानी कि 9 अगस्त को इस जगह पर अंदर जाने और पूजा करने के लिए पाँच मुंतखब अफराद को ताला खोलने की इजाज़त मांगी है और ये भी कहा है कि दीगर पूजा में लोग दूर दराज से शिरकत करेंगे। जबकि एएसआई के फैसले पर सख्त एतराज़ जाहिर करते हुए उन्होंने तमाम दस्तावेज़ात को तारीख से मिलाने का मुतालबा किया है। हिंदू तंजीमों का कहना है कि पूरी तारीख गवाह है कि ये एक कदीम मंदिर है। किसी साजिश के तहत इसे muslim कम्युनिटी के मजहबी मंदिर में तब्दील कर दिया गया है। इस जगह को जाहिर करने की कोशिश की जा रही है। नागपंचमी पर खोला जाए और पूजा की इजाज़त दी जाए, उनका ये मुतालबा है। इस मामले में ज्वाइंट कलेक्टर शशि मिश्रा ने कहा कि उनको मेमोरेंडम मिल गया है। इसमें आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ india की रिपोर्ट का हवाला दिया गया है और इसे आला हक्काम को भेजा जाएगा।
मध्य प्रदेश के बुरहानपुर जिले में मदरसे को बुलडोजर चलवाकर जमींदोज कर दिया गया। आपको बता दें कि मध्य प्रदेश में गैर कानूनी तजावुजात के खिलाफ इंतजामिया की ताबड़तोड़ कार्रवाई जारी है।
मालूमात के मुताबिक आपको बता दें कि ये मामला शिकारपुर थाना इलाके के सांडस कला गांव का है। दरअसल गांव के दो किसान जंगलाती ज़मीन पर कब्जा कर लंबे समय से खेती कर रहे थे। जब इसकी शिकायत इंतज़ामिया को मिली तो इस पर फौरी तौर पर कार्रवाई की गई। बता दें कि बुध के दिन पुलिस टीम ने मौके पर पहुंचकर गैर कानूनी तजावुज़ात वाली ज़मीन के ख़िलाफ़ कार्रवाई की। इस दौरान जंगल की ज़मीन पर लगाए गए केले और सोयाबीन की फसल को जेसीबी और ट्रैक्टरों की मदद से तबाह कर दिया गया। इस मौके पर नेपानगर एसडीएम भागीरथ भाकला, सीएसपी गौरव पाटिल, राजस्व टीम और पुलिस मौजूद रही। वहीं इस कार्रवाई के बाद गैर कानूनी तजावुज़ात को हटाने की एक मुहिम सी छिड़ गई है। गौरतलब है कि इसके साथ ही इंतजामिया की टीम ने मध्य प्रदेश के बुरहानपुर ज़िले में मदरसे को बुलडोज़र चलवाकर ज़मीन दोस्त कर दिया और ये भी बताया जा रहा था कि ये मदरसा जंगलाती ज़मीन पर गैर कानूनी तौर से चलाया जा रहा था।
तो वहीं महाराष्ट्र के एक प्राइवेट कॉलेज एनजी आचार्य और डी के मराठे की इंतजामिया ने कॉलेज में हिजाब पर बैन लगा दिया है, जिसके बाद कॉलेज के फैसले को बॉम्बे हाई कोर्ट में चुनौती दी गई थी और अब इस मामले पर सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस लिया है।
आपको बता दें कि एक बार फिर कॉलेज में हिजाब पर पाबंदी का मामला मौजू बहस बन गया है। हिजाब को लेकर हाई कोर्ट के फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया गया था। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि वो इस मामले पर जल्द सुनवाई करेगा। इस मामले पर जल्द सुनवाई के लिए छह अगस्त को चीफ जस्टिस की बेंच से मांग की गई थी। कॉलेज ने हिजाब, नकाब, बुर्का, स्टॉल और टोपी पहनने पर पाबंदी लगा दी थी, जिसके बाद कॉलेज के फैसले के खिलाफ नौ लड़कियों ने हाई कोर्ट का रुख किया था। हालांकि बॉम्बे हाई कोर्ट ने इस अर्जी को खारिज कर दिया था। कोर्ट ने अपने हुक्म में कहा था कि तालीमी इदारे में ड्रेस कोड का मकसद डिसिप्लिन बनाए रखना है। अदालत ने अपने हुक्म में कहा था कि लिबास का मकसद तालिब इल्मों की तरफ से दायर दरख्वास्त में कहा गया है कि ये उसूल उनके मजहब पर अमल करने के बुनियादी हक की खिलाफ वर्जी है, प्राइवेसी और चॉइस के हुकूक की खिलाफ वर्जी करता है। हाई कोर्ट की तरफ से दरख्वास्त मुस्तरद होने के बाद दरख्वास्त गुजारों ने सुप्रीम कोर्ट का रुख किया था। इस दौरान chief justice D Y Chandrachud, justice J B Pardiwala और जस्टिस मनोज मिश्रा ने फौरी तौर पर फहरिस्त बनाने की दरख्वास्त की। इस मामले पर दरख्वास्त का नोटिस लेते हुए उन्होंने कहा कि बेंच का फैसला हो चुका है और जल्द ही ये मामला दर्ज कर दिया जाएगा। दरख्वास्त गुजारों की जानिब से वकील पेश हुए। इस मामले की फौरी समाअत की इस्तिदा की गई है।
पेरिस ओलंपिक में हिंदुस्तानी पहलवान विनेश फोगाट फाइनल से पहले ही डिस्क्वालीफाई हो गई, जिसके साथ ही उनकी मेडल जीतने की सभी उम्मीदें भी टूट गई। इस बीच हरियाणा के वजीर आला नायब सिंह सैनी ने भी विनेश फोगाट को लेकर एक बड़ा ऐलान कर दिया है।
आपको बता दें, उन्होंने कहा है कि हरियाणा हुकूमत विनेश फोगाट का खैर मकदम करेगी। इसके साथ उन्हें वो तमाम सहूलियात दी जाएंगी जो सिल्वर मेडल जीतने वाले को दी जाती हैं। हरियाणा के वज़ीर आला ने सोशल मीडिया पर पोस्ट किया है कि हमारी हरियाणा की बहादुर बेटी ओलंपिक्स में शानदार कारकर्दगी के साथ फाइनल में पहुंची थी। कुछ वजूहात की बिना पर वो ओलंपिक फाइनल नहीं खेल सकी, लेकिन वो हम सबके लिए चैंपियन हैं। हमारी हुकूमत ने फैसला किया है कि विनेश फोगाट का खैर मकदम किया जाएगा और तमगा जीतने वालों की तरह ही उनका इस्तकबाल किया जाएगा। हरियाणा हुकूमत ओलंपिक सिल्वर मेडल जीतने वालों को जो एजाज़ात, इनामात और सहूलियात देती है वो विनेश फोगाट को भी दी जाएंगी। हमें तुम पर फ़ख्र है विनेश। हरियाणा हुकूमत ने हाल ही में ऐलान किया था कि पेरिस ओलंपिक्स में सोने का तमगा जीतने वाले खिलाड़ी को छः करोड़ रुपए, चांदी का तमगा जीतने वाले को चार करोड़ और कांसे का तमगा जीतने वाले को ढाई करोड़ रुपए की इनामी रकम दी जाएगी। हुकूमत विनेश फोगाट को चार करोड़ रुपए देगी। आपको बता दें कि विनेश फोगाट ने रेसलिंग से रिटायरमेंट का ऐलान भी कर दिया है। उन्होंने अपने अकाउंट पर पोस्ट करते हुए लिखा कि माँ, कुश्ती मुझसे जीत गई है, मैं हार गई, माफ़ कीजिएगा, आपका ख्वाब, मेरी हिम्मत सब टूट गई, अब मुझ में इससे ज़्यादा ताकत नहीं, अलविदा कुश्ती। साथ ही आपको यह भी बता दें कि विनेश फोगाट ने ओलंपिक कमेटी से सिल्वर मेडल के लिए भी अपील की है।
बांग्लादेश में हुई सत्ता पलट से हर कोई वाकिफ है। एक एहतिजाजी मुजाहिरे से जो बांग्लादेश की सियासत में खलबली और तूफान देखने को मिला था, वो वाकई तारीखी है। वहीं इस सब के बाद अब कई बांग्लादेशियों ने हिंदुस्तान में घुसपैठ की भी कोशिश की है।
बताते चलें कि बुध को तकरीबन 500 बांग्लादेशी जो हिंदुस्तान बांग्लादेश सरहद के करीब दरअंदाजी की कोशिश कर रहे थे, उनको बीएसएफ के जवानों ने जलपाईगुड़ी के करीब रोक दिया। नॉर्थ बंगाल फ्रंटियर के मुताबिक ये लोग बांग्लादेश में मुजाहिरीन के हमलों के खौफ से जमा हुए थे। बीएसएफ और बॉर्डर गार्ड बांग्लादेश ने इन लोगों से बातचीत की, जिसके बाद ये सब वापस लौट गए।
बांग्लादेश के साथ बैनुल अक़वामी सरहद पर बी एस एफ हाई अलर्ट पर है। दूसरी जानिब शेख हसीना के इस्तीफ़े के बाद बांग्लादेश में आज उबूरी हुकूमत तश्कील दी गई। इस पंद्रह रुकनी हुकूमत की क़यादत नोबेल इनाम याफ्ता मोहम्मद यूनुस ने की। हुकूमत की हलफ बरदारी की तकरीब साढ़े आठ बजे हुई। यूनुस आज दोपहर दो बजकर चालीस मिनट पर पेरिस से बांग्लादेश पहुंचे। ढाका ट्रिब्यून के मुताबिक तकरीब हलफ बरदारी में तकरीबन चार सौ अफराद ने शिरकत की। बांग्लादेश के आर्मी चीफ वकार रहमान ने बुध को हलफ बरदारी से मुतालिक मालूमात शेयर की थी। बांग्लादेश में बैंकों से नकद रकम निकालने पर रुकावटें आयद कर दी गई हैं। एक अकाउंट से एक लाख टका से ज़्यादा नकद नहीं निकाला जा सकता है। इस फैसले का ऐलान सिर्फ आज के लिए ही हुआ है। यह सिक्योरिटी वजूहात की बिना पर लिया गया है। वहीं बांग्लादेश के सदर मोहम्मद शहाबुद्दीन ने बुध को पुलिस से कहा कि वो तशद्दुद और लूट मार में मुलव्विस लोगों के साथ मजीद सख्ती से निपटें। उन्होंने ये हिदायत नए inspector general of police Moinul Islam को दी हैं। सदर ममलिकत ने कहा कि मौजूदा हालात में मुल्क में अमन व अमान बरकरार रखना सबसे अहम है और ये काम पुलिस को करना है। बांग्लादेश में मोहम्मद यूनुस की सरबराही में आज उबूरी हुकूमत तश्कील दी गई। तलबा तहरीक से वाबस्ता कायदीन ने बुध को सदर से इस बारे में बातचीत की कि इसकी मुद्दत कार क्या रहेगी और जिसके बाद बैठक में यह फैसला लिया गया कि इस हुकूमत की मुद्दत कम अज़ कम तीन साल होनी चाहिए।
बांग्लादेश के अलावा ब्रिटेन में भी पिछले कई दिनों से तशद्दुद का सिलसिला जारी है। आपको बता दें कि ब्रिटेन के साउथ पोर्ट में तीन बच्चियों की मौत के बाद से नस्ल कुशी के खिलाफ हजारों लोग इंग्लैंड की सड़कों पर उतर आए हैं।
मालूमात के मुताबिक आपको बताते चलें कि बरतानिया के शहर साउथ पोर्ट में तीन लड़कियों की हलाकत के बाद तारिकीन वतन को बड़े पैमाने पर निशाना बनाया जा रहा है। इस दौरान इंतहाई दाएं बाजू के मुजाहिरों का मुकाबला करने और तारिकीन वतन और नस्ल अक़लियतों के साथ इजहार यकजहती के लिए बरतानवी हुकूमत की जानिब से पुलिस की भारी नफरी तैनात करने के बाद बुध की रात ग्यारह बजे तक हज़ारों अफराद नस्ल परस्ती के खिलाफ एहतजाज के लिए इंग्लैंड की सड़कों पर निकल आए। खबर रसा इदारे ज़हनवा के मुताबिक सौ से ज़्यादा मनसूबा बंद दाएं बाजू के मुजाहिरे जगह जगह पाए गए, जबकि नस्ल परस्ती के खिलाफ मुजाहिरीन की बड़ी तादाद शहरों और कस्बों जैसे लंदन, ब्रिस्टल, ब्रांटन, बर्मिंघम, लिवरपूल और वॉल्थॉमस्टो की सड़कों पर निकल आई हैं। आपको बता दें कि बरतानिया में कई दिनों से मुसलमानों और आम लोगों के खिलाफ हंगामा बरपा है। तारिकीन वतन की आबादी को निशाना बनाकर दाएं बाजू के मुजाहिरे हो रहे हैं, जिसके नतीजे में पुलिस एहलकार ज़ख्मी भी हुए, दुकानें लूटी गईं और पनाह गज़ीनों के होटलों पर भी हमले किए गए।
जम्मू कश्मीर में जल्द ही असेंबली इंतखाबात होने वाले हैं। इसी को लेकर इलेक्शन कमीशन की टीम आज जम्मू कश्मीर पहुंची। Chief election commissioner Rajiv Kumar समेत तीन इलेक्शन कमिश्नर्स ने इलाकाई और कौमी पार्टी लीडरान के साथ बातचीत की।
नेशनल कॉन्फ्रेंस, पीडीपी, congress और दीगर जमातों के कायदीन शेर कश्मीर इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस सेंटर में होने वाली मीटिंग के लिए पहुंचे। इलेक्शन कमीशन ने आज पुलिस अफसरान और सिक्योरिटी फोर्सेज के साथ मीटिंग की। इलेक्शन कमीशन इसी सिलसिले में नौ अगस्त को दोपहर ढाई बजे एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करेगा। इस साल जून में इलेक्शन कमीशन ने महाराष्ट्र, झारखंड, हरियाणा और जम्मू कश्मीर में वोटर लिस्ट को अपडेट करने के अहकाम जारी किए थे और इस काम को मुकम्मल करने के लिए बीस अगस्त की डेडलाइन दी गई थी। दिसंबर दो हज़ार तेईस में सुप्रीम कोर्ट ने तीस सितंबर दो हज़ार चौबीस तक यूनियन टेरिटरी में इंतखाबात कराने की हिदायत दी थी।
अदालत ने यह भी कहा था कि जम्मू कश्मीर को जल्द रियासत का दर्जा दिया जाना चाहिए। वहीं 5 अगस्त 2019 को जम्मू कश्मीर से आर्टिकल 370 को ख़त्म कर दिया गया था। इसके अलावा रियासत को दो मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम इलाकों यानी कि जम्मू कश्मीर और लद्दाख में तकसीम कर दिया गया था। ये भी वाज़ेह किया गया है कि जम्मू कश्मीर में दिल्ली और पुडुचेरी की तरह लेफ्टिनेंट गवर्नर की हुकूमत रहेगी, लेकिन अवाम कानून साज असम्बली के तहत वज़ीर आला का इंतखाब भी करेगी। इससे पहले जम्मू कश्मीर में आखिरी बार 2014 में इंतखाबात हुए थे। 2018 में bjp और पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी की मखलूत हुकूमत यानी कि इत्तेहादी हुकूमत गिर गई थी, क्योंकि bjp ने पीडीपी के साथ इत्तेहाद तोड़ दिया था।
जम्मू कश्मीर में आज इलेक्शन कमीशन की टीम ने पहुंचकर सभी सियासी पार्टियों के लीडरान के साथ इलेक्शन की तैयारियों का जायजा लिया। इसी मुद्दे पर बात करते हुए जम्मू कश्मीर के bjp को इंचार्ज आशीष सूद ने सभी ओपोजिशन पार्टियों को घेरते हुए उन्हें जम्मू की बर्बादी का सबब बताया। साथ ही वक्फ बिल पर भी उन्होंने अपनी राय का इजहार करते हुए congress को घेरते हुए क्या कुछ कहा, सुनिए।
लोकतंत्र का मजाक जम्मू कश्मीर में तीन परिवारों ने, मुफ्ती, गांधी और अब्दुल्ला परिवार ने बनाया था। चुनाव को रिग करना, सुरक्षा एजेंसीज का बेजा इस्तेमाल करना, जिसके कारण वहां की परिस्थिति बिगड़ी। मंदिरों पे, गुरुद्वारों पे एडमिनिस्ट्रेटर बैठ सकते हैं, मगर उंगली रख दी ये जमीन वक्फ की है, प्रोटेक्टेड मॉन्यूमेंट को ऑर्डिनेंस निकाल दिया, सर्कुलर निकाल दिया, वक्फ की है, और ऐसे करके फौज और रेलवे से बड़ा लैंड बैंक, जी हां 9 लाख एकड़ का लैंड बैंक बनाने वाली संस्था पर अगर देश की सभी संस्थाओं की तरह के कानून बनाए जाएं तो बहुत दिक्कत है।
नाज़रीन, मुल्क की बात में आज के लिए बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाज़त, आदाब।